Hello friends, welcome to my new video और आप देख रहे हैं information by abhishek और मैं हूं आपका इन्फॉर्मेशन एक्सपर्ट। हम आपके लिए लाते हैं nursing से जुड़ी सभी तरह की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए please press the bell button. Notification से जुड़ी पीडीएफ देते हैं हम अपने telegram channel information by abhishek पर। अगर वो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है वो national law university Orissa Cuttack की तरफ से रहने वाली है। National Law University Odisha, a premier law university in India, invites application on prescribed format available on NLUO website for engagement of various personnel on regular basis. The detail of the post and relevant information are as follows. तो वेरियस पोस्ट हैं, चलिए चलते हैं और देख लेते हैं staff nurse के लिए इसमें क्या अपॉर्चुनिटी दी हुई है। Name of the post nurse, इसमें दो पोस्टें रहने वाली हैं। मैक्सिमम एज लिमिट इसमें थर्टी टू ईयर्स दे रखी है। ग्रुप सी की ये पोस्ट रहेगी। स्केल ऑफ पे हम देख लेते हैं। एंट्री पे जो आपकी रहेगी वो रहेगी twenty five thousand five hundred rupees per month. Pre revise rupees जो आपका रहने वाला है वो रहेगा फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड से लेके twenty thousand two hundred rupees तक। आपका ग्रेड पे जो रहेगा वो रहेगा two thousand four hundred. Educational and qualification required हम देख लेते हैं। BSc nursing, post BSc nursing and GNM candidate आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडियन nursing काउंसिल और स्टेट nursing काउंसिल के साथ आप रजिस्टर्ड होना चाहिए। BSc and post BSc nursing candidate आपको मिनिमम टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए in a nursing in a reputed hospital और क्लिनिक का। और जीएनएम कैंडिडेट आपको मिनिमम फोर ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए in a nursing in a reputed hospital और क्लिनिक का। ये जो वैकेंसी है वो रेगुलर बेसिस यानी परमानेंट होने वाली है, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है फॉर staff nurse. आप इसमें ज़रूर अप्लाई करिएगा। इस वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर, जो है W W W dot N L U O dot A C dot in. आपको उस करियर सिलेक्शन जाकर सेलेक्ट करना है और अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है छः दो दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। और आपको ऑफलाइन भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। जो आप फॉर्म ऑनलाइन भरेंगे उसका आप प्रिंट आउट ले लें और अपने सारे सर्टिफिकेट और के साथ लास्ट पे स्लिप आपको अटैच करके इनके एड्रेस पर पहुंचानी होगी, जो है registrar national law university Odisha, Kathjodi campus, C D A sector thirteen, Cuttack. आपको ऑफलाइन जो एप्लीकेशन पहुंचानी है उसकी जो लास्ट डेट है वो रहेगी तेरह दो दो हज़ार तेईस शाम पाँच बजे तक। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और समय से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को आप पोस्ट कर दीजिएगा। आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होगी five hundred rupees in the form of demand draft in favour of registrar national law university Odisha payable at Cuttack, और भेज देना होगा अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ।
इन सर्विस कैंडिडेट आपको एनओसी सबमिट करनी होगी at the time of interview अपने करंट एम्प्लॉयर से। अप्लाई करने से पहले आप इनकी टर्म्स एंड कंडीशन अच्छे से रीड कर लीजिएगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे साथ कनेक्ट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।